मुख्य रूप से हम ये जो सरकार ने जो कानून बनाए थे, पिछली सरकार ने, जो सरकार अभी नहीं है, लेकिन उन्होंने कानून बनाए, राज्यपाल जी के साइन भी हो गए, उन कानूनों के नियम नहीं बने। उसमें जैसे हम बात कर रहे हैं कि शहरी रोजगार गारंटी 125 दिन, हम बात करें जो 25 दिन उन्होंने ग्रामीण रोजगार गारंटी में 25 दिन बढ़ा के दिए थे, उनके नियम नहीं बनने से वो वहीं अटके हुए हैं। gig worker के नियम नहीं बने। इसी तरह से आज जो हम बात कर रहे हैं, हम हर दिन एक पे एक मुद्दा लेते हैं। आज ये सिलिकोसिस का मुद्दा है कि सिलिकोसिस परिवारों को जो सिलिकोसिस से पीड़ित हैं या उनको जो प्रमाण पत्र सरकार ने दिए, उसके बाद सरकार को उनमें, उनको जो राहत देनी है, आज तक वो राहत के इंतजार में है। और ऐसे एक नहीं बड़ी संख्या है राजस्थान में। और ये ग्रीवेंस का मामला है, ये ऐसा नहीं है कि भाई ये कोई पॉलिसी मैटर है, पॉलिसी बन चुकी है, इसकी सब नियम लागू भी हो गए, केवल एक जवाबदेही की बात है कि इनको वो मिले पैसा। तो आज ये सब सिलिकोसिस वाले साथी, आज का दिन सिलिकोसिस के नाम है। ये हम जब तक अनिश्चितकालीन धरना है, अभी तो हमने दिन तय नहीं किया, लेकिन जब तक हमारे आज हम डेलीगेशन मिल के आया था, हम इनके जो प्रमुख शासन सचिव उनसे मिल के आए और उन्होंने आश्वासन दिया कि हम इनकी कार्रवाई करेंगे, आप लिस्ट दो कि किन किन का ये मामले हैं जो उनको सुनेंगे।
जिंदाबाद, जय संविधान। सूचना एवं रोजगार अधिकार अभियान के द्वारा आज सातवां दिन का धरना चल रहा है ग्यारह मार्च 2023 को। और आज हमारी ये जो सरकार से डिमांड है कि जो सिलिकोसिस पेशेंट जो लोग हैं जिनकी मृत्यु हो चुकी है और उनको सरकार अभी तक उनकी बात नहीं सुन रही है, उनकी मांगों को पूरा नहीं कर रही है। सिलिकोसिस पीड़ित जो महिलाएं हैं और कुछ पुरुष हैं, जो पुरुषों का जिनकी जो मृत्यु हो गई है, उन आश्रित महिलाओं को सरकार के द्वारा अभी पैसा नहीं दिया गया है। और इससे हमारे इस धरने में आज लगभग 20 से 30 आश्रित जो महिलाएं हैं, विधवा महिलाएं हैं, वो यहाँ पधारे हैं और अपनी दुखों को यहाँ जाहिर कर रहे हैं। तो हम ये अनिश्चित काल तक प्रदर्शन जारी रहेगा और हम सरकार से यही मांग करते हैं कि हमारा जो मांगे हैं, सिलिकोसिस योजनाओं को लेकर के मांगे हैं, शहरी रोजगार गारंटी योजना का जो 100 दिन का है उसका 125 दिन की मांग है काम का दिवस। और इसके अलावा हमारा gig worker कानून की जो नियमावली है उसको लागू करना हमारा एक मांग है। इसके अलावा राजस्थान न्यूनतम गारंटी आय को लेकर के हमारी मांग है, उसकी नियमावली को लागू करे राजस्थान सरकार। और जो पथ विक्रेता अधिनियम 2014 है उसको लेकर के हमारी मांग है कि जो स्ट्रीट वेंडर्स जो ये पथ विक्रेता जो लोग हैं इनको एक स्ट्रीट वेंडर्स जोन प्रोवाइड करवाए अपने जयपुर में कि वो अपना जीवन यापन कर सके। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
बीमारी के लिए चल रहा है। जी सिलिकोसिस बीमारी का पूरा लाभ जो बीमार लोग हैं उनको पूरा लाभ भी नहीं मिल रहा है और सरकार से निवेदन है कि हमें पूरा लाभ दे। हाँ, मैं बाड़मेर से। हाँ। अभी तक वो आचार संहिता नहीं लगेगी जब तक ये धरना जारी है जारी है हमारा।
जिंदाबाद, मेरा नाम युवराज है और मैं शाहपुरा भीलवाड़ा से आया हूँ, जो कि अभी नया जिला बना है। हम लोग यहाँ धरना कर रहे हैं जो कि पाँच मार्च से आयोजित हो रहा है। ये जनक धरने का हम लोग आयोजन इसलिए कर रहे हैं क्योंकि बहुत सारे कानून हैं जो बन तो गए लेकिन अभी तक लागू नहीं हुए, जैसे gig worker कानून है या सामाजिक सुरक्षा पेंशन है। बहुत सारे लोगों की पेंशन पेंशन जो है वो पेंडिंग पड़ी हुई है क्योंकि लोगों को पेंशन मिल नहीं रही है। उनकी जो आमदनी है वही है, पेंशन ही एक जरिया है, लेकिन उन लोगों को नहीं मिल रही है। शहरी रोजगार गारंटी योजना जो बनी हुई लेकिन वो लागू नहीं हुई है। लोग काम मांगते हैं, उनको काम मिलता नहीं है, लोगों को उनका समय पर भुगतान नहीं मिल रहा। ऐसे बहुत सारे मुद्दे जिनको लेकर हम लोग यहाँ धरना आयोजित कर रहे हैं और ये धरना जो है अनिश्चित काल तक चलने वाला है, जब तक हमारी मांगें पूरी नहीं होती है। धन्यवाद।
मैं जोधपुर से भंवरी बिश्नोई। हम है ना gig worker कानून को लेकर, खाद्य सुरक्षा के लेकर, पेंशन को लेकर और सिलिकोसिस को लेकर यहाँ पे धरने पे बैठे हैं। हमें सरकार से मांग ये मांगे हैं कि हमारी मांगे पूरी करें और जो गरीब है उनका पैसा उनके खाते में ही आए और जो बीच में घोटाला कर रहे हैं उनके जल्द से जल्द कार्रवाई हो और उन गरीब लोगों की सुने जो सिलिकोसिस से पीड़ित है, जो खानों में काम करते हैं, जैसे कोयलों की फैक्ट्री है, कोई मूर्तिकार है, उन विधवाओं के किसी के एक एक बार पैसे आए हैं, किसी को दो दो लाख आए हैं, अभी तक किसी की तीन तीन लाख बाकी है, किसी के तो बिल्कुल भी नहीं आए हैं। तो ऐसी महिलाएँ भी हमारे साथ में हैं, ऐसे पुरुष भी हमारे साथ में हैं, उनको लाभ नहीं मिल पाया है। तो हम सरकार से अपील करते हैं कि जल्द से जल्द उनकी मांगे पूरी करें और हमें भी यहाँ से राहत प्रदान करें। ठीक है।
मेरा नाम नारायण परमार है और मैं सिरोही जिले से बिलोंग रखता हूँ। आज ये सिलिकोसिस का मतलब सिलिकोसिस पर हमारे ये सातवां दिन का धरना है और जो सिलिकोसिस नीति जो तीन अक्टूबर 2000 को उन्नीस बनी है, तो सिलिकोसिस नीति तो सरकार ने लागू कर ली, लेकिन जो सिलिकोसिस नीति को जो धरा, जो धरातल पर लागू होना चाहिए वो धरातल पर लागू नहीं हो रही है। दूसरा जो ये जो सिलिकोसिस सिस्टम जो बना हुआ है, जो सिलिकोसिस आवेदन का जो प्रोसेस होता है उसमें क्या है, जो सिलिकोसिस पीड़ित आवेदन कर देता है और आवेदन करने के बाद में वो ऑनलाइन जो एक्सरा जो जयपुर में जा रहा है, अब ऐसे ऐसे लोग हैं जो पत्थर गढ़ाई काम जिसने तीस तीस चालीस चालीस साल तक किया और हमारी नज़र में ऐसे जो ऑक्सीजन कंसंट्रेटर पे है और ऑक्सीजन कंसंट्रेटर पे हम उनको धरातल देख रहे हैं, वो मतलब मृत्यु की सैया पे लेटे हुए और फिर भी उनको डॉक्टर रिजेक्ट कर रहा है। तो मेरा सरकार से विशेष निवेदन कि ऐसे लोगों की आप विशेष जांच करके उनको सर्टिफाइड किया जाए। और हमारे पास ऐसे बहुत सारे मुद्दे हैं जो हम आपको बता सकते हैं। धन्यवाद।
जिंदाबाद। मेरा नाम नवीन बजाड़, मैं झुंझुनू का रहने वाला हूँ। मेरी स्पेशल मांग यही है, जो गरीब लोगों के लिए बहुत सारी योजनाएं हैं, जो उन उन लोगों, वो लोग तक उनको पैसा ही नहीं पहुंच रहा है। जैसे सिलिकोसिस से पीड़ित यहाँ पे बहुत सारे ऐसे ऐसे लोग आए हुए हैं जिन लोगों तक अभी तक उनके अगर खाते में देखें तो एक रुपया भी नहीं आया है। और वो विधवा जो बहनें हैं, जो अपनी माताएं हैं, उनको अगर देखें अपन तो देखा नहीं जा रहा है। उन तो उनको देखें तो उनके खाते में वो बोल रहे हैं अभी तक उनका दो तीन साल हो गए, उनके पास प्रमाण पत्र बन गया है, लेकिन अभी तक उनके पास कोई राशि प्राप्त नहीं हुई है। तो हम इस सोई हुई सरकार से यही मांग करते हैं कि इन पे, इन गरीब लोगों पे ध्यान दिया जाए। धन्यवाद।
है और हम पाँच तारीख से यहाँ पे धरना दे रहे हैं। धरना का मूल उद्देश्य है कि जो सरकार ने योजनाएं चलाई है, लागू की है, उनका धरातल पे कोई असर नहीं है। असर का मतलब ये है कि पेंशन है तो आधार जनाधार के कारण थोड़े से पेंशन है वो नहीं मिल रही है, सरकार के प्रोसेस के कारण नहीं मिल रही है। पालनहार है वो प्रोसेस के कारण नहीं मिल रहा है। और कई जगह शासन और प्रशासन की जो आ, मतलब अपनी शासन और प्रशासन की जो कार्यशैली है उनके कारण लोग वंचित रह रहे हैं कि पैसे उनके पास हो चुके हैं और डालने के अभाव में या एफटीओ के नहीं होने के अभाव में वो रुक रहे हैं। और जो सिलिको सिलिकोसिस है बीमारी, उसमें सरकार द्वारा पाँच लाख दस हज़ार रुपये दिए जाते हैं, वो दो हज़ार रुपये मरने से पहले दिया जाता है व्यक्ति की।